जय हिंद एंड हेलो गाइज, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं mainly U P S C C D S two O T A form कैसे फिल करना है। यहां पर आपको मेनली बताया जाएगा कि O T A के ऊपर प्रेफरेंस दे करके आप कैसे फॉर्म को भरेंगे और O T A पर अप्लाई करने के लिए आपको कौन सी क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करनी होगी। जो मैं आपको इस वीडियो में आगे चल करके क्वालिफिकेशन सेलेक्ट करके दिखाऊंगा वो वो क्वालिफिकेशन है जिसके माध्यम से आप O T A के ऊपर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे। वैसे मैं आपको सभी क्वालिफिकेशन अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूं इस वीडियो में, तो वीडियो को देखते रहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने आपको लिंक दिया है, लिंक आप ओपन करेंगे, आपके सामने यहां पर ये सब जानकारी आएगी, जहां पर आपकी जो वैकेंसी डिटेल है और अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन, O T A के लिए इसमें सबसे ज़्यादा वैकेंसी है दो सौ छिहत्तर, अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए वो भी आप देख सकते हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि जो आपको फोटो के ऊपर डेट नेम लिखना है, मैंने एक N D A and N A two के लिए वीडियो बनाई है जिसमें कि सेम प्रोसेस है, तो आप इस वीडियो को वॉच करके जान लीजिएगा कि कैसे आपको मोबाइल से अपने फोटो के ऊपर नाम, डेट और उसको पिक्सल के अंदर एडजस्ट करना है। इसके बाद गाइज आप इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में आएंगे और आपको अप्लाई ऑनलाइन लिंक इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने जो ये वेबसाइट है वो आ जाएगी। अगर आपका पहले से इस वेबसाइट के ऊपर रजिस्टर रजिस्ट्रेशन है, आपने कोई भी फॉर्म भरा था इस वेबसाइट का इस्तेमाल करके, तो आप यहाँ पर डायरेक्टली आपकी ईमेल आईडी और फिर ओ टी पी ला करके उसके ऊपर ये कैप्चा कोड फिल करके लॉगिन कर लेंगे। बट अगर आप फर्स्ट टाइम यूजर है, आपने इसके ऊपर रजिस्ट्रेशन नहीं किया, तो आप न्यू रजिस्ट्रेशन के ऊपर क्लिक करेंगे। अभी यहाँ पर आपके सामने रजिस्ट्रेशन का पेज आ चुका है। आपको आपका नाम पहले एंटर करना है। ये नाम आप यहाँ पर टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग एंटर करेंगे। इस नाम को दोबारा डाल करके वेरीफाई नेम में वेरीफाई कर देना है। फिर जो आपका फुल नेम है, फुल नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है। Then यहाँ पर आप आपका जेंडर सेलेक्ट करेंगे, आपके जेंडर को दोबारा सेलेक्ट करके वेरीफाई करना है। आपकी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके सेलेक्ट करेंगे। पहले आप यहाँ से इस प्रकार से ईयर, फिर यहाँ पर मंथ और उसके बाद में डे, तो इस तरह से आपकी डी ओ बी आ जाएगी। Then आपको आपकी डी ओ बी को दोबारा सेलेक्ट करके वेरीफाई करना है। इसके बाद यहाँ पर गाइज आपके सामने आता है फादर नेम, तो आपको आपका फादर नेम भी टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग देना है और फादर नेम को दोबारा डाल करके यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर आपकी मदर्स का नेम एंटर करेंगे एंड मदर्स के नेम को दोबारा डाल करके वेरीफाई कर देंगे। फिर आपको बताना कि आपका माइनॉरिटी स्टेटस है, यानी कि आप माइनॉरिटी से बिलोंग करते हैं, अगर हाँ तो आप यस करें और यस करने के बाद आपको सेलेक्ट करना कि आपकी माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन सी है, जो भी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको यहाँ पर आपका नंबर एंटर करना है। इस नंबर के अलावा कोई अन्य नंबर देना चाहते तो अल्टरनेट मोबाइल नंबर के अंदर दे सकते हैं, नहीं तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते हैं। फिर आपको यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी एंटर करनी है एंड अगर कोई अन्य ईमेल आईडी देना चाहते तो यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद आता है board examination roll number class tenth, यानी कि आपको टेंथ का रोल नंबर यहाँ पर एंटर करना है। इसके बाद आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है। ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आपको तब काम आएगा जब आप अपना पासवर्ड भूल जाएंगे और आप उसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे। तो कोई भी एक यहाँ पर क्वेश्चन सेलेक्ट कर लीजिए और उसका आंसर यहाँ पर दे दीजिए आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग। फिर आपको यहाँ पर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन टू सेलेक्ट करना है और इसका आंसर भी दे देना है। फिर आप ये कैप्चा कोड फिल करेंगे एंड इन सभी जानकारी को चेक करते हुए सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करने के बाद में आपने जो भी जानकारी भरी है उन सभी का प्रीव्यू आपके सामने है। अगर आपको लगता है कोई जानकारी गलत है तो आप अपडेट चेंज के ऊपर क्लिक करके चेंज कर लीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर I agree पर क्लिक करेंगे। I agree के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपके नंबर पर भी और आपकी ईमेल पर भी ओ टी पी सेंड की है। आपको यहाँ पर पहले मोबाइल वाला ओ टी पी डाल करके वेरीफाई करना है और फिर इसके बाद में आपको यहाँ पर ईमेल वाला ओ टी पी, बेसिकली आपको दोनों ओ टी पी एक साथ में डालने हैं और फिर वेरीफाई ओ टी पी पर क्लिक करना है। अब गाइज आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। आप यहाँ पर प्रिंट के आइकन के ऊपर क्लिक करके इसको प्रिंट कर लेंगे। अगर आपके पास प्रिंटर मौजूद नहीं है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि ये जानकारी आपको बाद में काम आने वाली है। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद में आप यहाँ पर आपकी या तो ईमेल आईडी देंगे या फिर यहाँ पर जो आपका ओ टी आर आईडी आपको मिला है रजिस्ट्रेशन करने के बाद में वो एंटर करेंगे। यानी कि ये आपको सेलेक्ट करना है कि आप ईमेल आईडी के माध्यम से, नंबर के माध्यम से, किस माध्यम से लॉगिन करना चाहते हैं। मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप यहाँ पर मोबाइल नंबर पर क्लिक करें और यहाँ पर आपका नंबर एंटर करें, फिर गेट ओ टी पी पर क्लिक करें। इसके बाद आपके नंबर पर ओ टी पी जाएगा, वो ओ टी पी यहाँ पर डाल करके ये वेरिफिकेशन कोड फिल करते हुए लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। बेसिकली यहाँ पर आपको एक पासवर्ड क्रिएट करना है। आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड में एक पासवर्ड डालना है। पासवर्ड के अंदर आपका इंग्लिश का कैपिटल वर्ड, स्मॉल वर्ड, कोई स्पेशल कैरेक्टर और साथ ही डिजिट रहना चाहिए। इस तरह का आप एग्जाम्पल ले सकते हैं पासवर्ड के लिए। और आपको यहाँ पर ये पासवर्ड दोबारा डाल करके वेरीफाई कर देना है। इसके बाद आप यहाँ पर सभी जानकारी को वेरीफाई करके सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपका यहाँ पर अकाउंट कंप्लीट हो जाएगा। अब गाइज यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा लॉगिन करने के बाद में, तो आपको यहाँ पर लेटेस्ट नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करना है और इस पर आप सेकंड नंबर पर सी डी एस टू देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर अगर जो आपने अभी ओ टी आर किया है या फिर जो आपने पहले करके रखा है उसमें अगर कोई चेंजेस करना है, अपडेट करना है, तो आप update edit O T R के ऊपर क्लिक करके कर लीजिए। और मैं आपको बता दूं कि आप वह लाइफ टाइम में इस वेबसाइट के ऊपर ओ टी आर करने के बाद सिर्फ एक ही बार अपनी जानकारी को अपडेट या एडिट कर सकते हैं। तो अगर आप उसको पहले ही अवेल कर चुके हैं फिर ये नहीं होगा। और अगर आपकी सभी जानकारी सही है तो आप यहाँ पर click here for part one इसके ऊपर क्लिक करें। आपके सामने सभी इंस्ट्रक्शंस आएंगे। इन सभी को चेक करने के बाद आप यहाँ पर यस के ऊपर क्लिक कीजिए। अब गाइज ऊपर की तरफ आपकी ओ टी आर की इन्फॉर्मेशन होगी और नीचे आपको यहाँ पर जो जानकारी भरनी है वो जान लीजिए। नेशनलिटी आपकी इंडियन रहेगी, मेंटल स्टेटस आप बता दीजिए, अनमैरिड, मैरिड, विडो, विडोवर या फिर डाइवोर्सी, जो भी है आपका स्टेटस वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आती है कम्युनिटी, तो जैसे कि अगर आपकी कम्युनिटी ई डब्ल्यू एस है तो आप ई डब्ल्यू एस सेलेक्ट करेंगे और आपके सामने यहाँ पर अतिरिक्त ऑप्शन आएंगे जहाँ पर आपको आपका income and asset certificate I and A C number देना होगा। साथ ही किस अथॉरिटी के द्वारा सर्टिफिकेट जारी हुआ है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। इसके अलावा income and asset certificate issuing state आपको बतानी होगी और साथ ही जो सर्टिफिकेट डेट है वो भी आपको बताना होगा। इसी प्रकार से अगर आपकी कैटेगरी जनरल है तो आपसे कोई सर्टिफिकेट नहीं मांगा जाएगा। एंड अगर आपकी कैटेगरी ओ बी सी है तो आपके सामने एक ऑप्शन आएगा कि क्या आप क्रीमी लेयर से बिलोंग करते हैं। तो जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट है वो आपको पढ़ना है, चेक करना है। उसी में लिखा होता है कि आप क्रीमी लेयर में आते हैं या फिर नहीं आते हैं। आते हैं तो यस कीजिए, नहीं आते हैं तो नो कीजिए। नो करने पर आपके सामने अतिरिक्त ऑप्शन आएंगे जहां पर आपको कम्युनिटी सर्टिफिकेट नंबर, सर्टिफिकेट की इशू डेट और साथ ही स्टेट नेम बताना होगा। एंड अगर आपकी category S C S T है तो तब भी आपके सामने ये अतिरिक्त ऑप्शन आएंगे। यहाँ पर आपको कम्युनिटी सर्टिफिकेट नंबर देना है। मैं आपको डेमो के लिए कम्युनिटी सर्टिफिकेट दिखा रहा हूँ। तो जहाँ पर प्रमाण पत्र क्रमांक लिखा है, इसके बाद में जो नंबर है वो आप यहाँ पर कम्युनिटी सर्टिफिकेट नंबर में डालेंगे। फिर आता है कि कौन सी अथॉरिटी ने आपका सर्टिफिकेट जारी किया है। ये जो मेरे पास सर्टिफिकेट है इसमें यहाँ पर सक्षम अधिकारी के बाद में लिखा है तहसीलदार। आपको आपका सर्टिफिकेट देखना है और सक्षम अधिकारी के बाद में जिस भी पोस्ट का नाम लिखा है वही पोस्ट आपको सेलेक्ट करनी है। यहाँ पर सिलेक्ट डेजिग्नेशन के ऊपर क्लिक करके, तो इसमें तहसीलदार है, मैं यहाँ पर तहसीलदार सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी सर्टिफिकेट कौन सी स्टेट के द्वारा जारी हुआ है, मेरा सर्टिफिकेट हुआ है उत्तर प्रदेश के द्वारा जारी, मैं उत्तर प्रदेश सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब आता है कम्युनिटी सर्टिफिकेट डेट। तो ये जो सर्टिफिकेट जारी हुआ है ये जारी हुआ है दस जनवरी दो हज़ार चौबीस को। तो ये मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दिखा रहा हूँ, आपको आपका सर्टिफिकेट देख करके यहाँ पर इस तरह से डेट सेलेक्ट कर लेनी है। फिर आता है आपके सामने यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो यहाँ पर आपके सामने जो क्वालिफिकेशन है वो देख सकते हैं कि क्या क्या क्वालिफिकेशन में इसमें रखी गई है। अभी मैं यहाँ पर सिलेक्ट क्वालिफिकेशन के ऊपर क्लिक करता हूँ और इसमें तीन लाइन आ रही है। पहला है कि यहाँ पर आपने आपकी जो ग्रेजुएशन है या फिर आपकी जो कह लीजिए डिग्री है वो आपने पास कर ली है या फिर अभी आप कर रहे हो, और वो आपकी है physics and mathematics at ten plus two level, यानी कि आपने बारहवीं के अंदर फिजिक्स मैथमेटिक्स ले रखा था और उसके बाद में जो आपकी डिग्री है वो आप यहाँ पर फाइनल ईयर कर चुके हो या फिर आप फाइनल ईयर के अंदर हो, तो आप पहले वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। सेकंड है कि आप यहाँ पर आपकी जो फाइनल ईयर की इंजीनियरिंग डिग्री है वो कंप्लीट कर चुके हो या फिर फाइनल ईयर के अंदर हो, तो आप सेकंड ऑप्शन टिक करेंगे। तीसरा है कि जो आपकी फाइनल ईयर की डिग्री है या फिर उसके बराबर की जो भी आपके पास योग्यता है वो आप कर चुके हो या अभी आप कर रहे हो, पर आपके पास यहाँ पर ना तो वो उस क्वालि ये जो क्वालिफिकेशन है तीसरे नंबर वाली, आपके पास ना तो कोई इंजीनियरिंग डिग्री है और ना ही आपके पास बारहवीं के अंदर फिजिक्स मैथमेटिक्स था, तो फिर आप तीसरा ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। आपको क्लियरली बोला है कि फाइनल ईयर डिग्री और equivalent examination with other subject I other than those mentioned against against one and two above, इनके जो ऊपर दो मेंशन किए गए ये आपके पास नहीं है। इनके अलावा आपके पास है डिग्री जो कि ना तो इंजीनियरिंग डिग्री है और ना ही कोई अन्य डिग्री और ना ही आपके पास बारहवीं के अंदर फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स था। उसके अलावा जो आपके पास अन्य डिग्री है तो आप ये वाला ऑप्शन तीसरे वाला सेलेक्ट कीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर पहले वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि मेरे पास बारहवीं के अंदर फिजिक्स और मैथ था। इसके बाद आप यहाँ पर एड्रेस भरेंगे। मैं आपको बता दूँ एड्रेस में आपको कोई कॉमा स्लैश नहीं लगाना है, आपका जो भी एड्रेस है वो आपको इन तीन लाइन के अंदर एडजस्ट कर देना है। उसके बाद जो आपका बाकी का एड्रेस है उसमें आपको आपकी स्टेट यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है और फिर आपको आपकी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है और जो भी आपका पिन कोड है वो यहाँ पर आपको डाल देना है। अगर आपका कोई लैंडलाइन नंबर है तो आप यहाँ पर डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप सेकंड फ़ोन नंबर भी अपना यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा जहाँ पर आपको फोटो आइडेंटिटी कार्ड सेलेक्ट करना होगा। तो कोई भी एक आईडी इनमें से सेलेक्ट कर ले, जो भी आईडी आप सेलेक्ट कर रहे हैं उसी का नंबर फिर आपको यहाँ पर देना है और उसको दोबारा डाल करके वेरीफाई कर देना है। साथ ही साथ वो आईडी आपको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड भी करनी है। तो अगर आपकी आईडी इमेज फॉर्मेट में है तो आप गूगल के अंदर सर्च कीजिएगा इमेज टू पीडीएफ और इसके बाद जो पहली वेबसाइट आएगी ये ओपन कर लेना है और फिर सेलेक्ट जेपीजी इमेज के ऊपर क्लिक करके आपकी जो आईडी का फोटो है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है, ओपन करना है और यहाँ से आपको कन्वर्ट टू पीडीएफ इसके ऊपर क्लिक करके अपनी उस पीडीएफ फाइल को डाउनलोड कर लेना है। अगर वो फाइल कम साइज के अंदर आए और अपलोड ना हो तो आपको उस गूगल के अंदर सर्च करना है इमेज साइज इंक्रीज। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ और फिर जो आपके सामने ये पहली वाली वेबसाइट आएगी ये आपको ओपन कर लेनी है। आपको यहाँ पर आपका इमेज या फिर पीडीएफ फाइल सेलेक्ट कर लेनी है और उसके बाद उसको दिए गए जो भी साइज़ आपको रखना है वो आपको बना करके कन्वर्ट कर लेना है। वैसे मैं इस प्रोसेस को लेकर के एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जहां पर मैं आपको फोटो बनाने का प्रोसेस और पीडीएफ फाइल को कम साइज़ या ज़्यादा साइज़ करने का जानकारी दूंगा। अभी के लिए मैं आपको सिर्फ थोड़ा शॉर्ट में ही बता रहा हूँ। तो ये सब आप यहाँ पर जैसे अपनी फाइल सेलेक्ट कर लेंगे, तो चलिए मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके इस तरह से अपलोड कर देता हूँ। अब आता है यहाँ पर कि क्या आपके पास डीजीसीए भारत द्वारा जारी वैध एवं वाणिज्य पायलट लाइसेंस है। अगर है तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। उसके बाद गाइज आपको प्रेफरेंसेस देनी है। यहाँ पर गाइज जैसे कि आपको आईएमए को पहली प्रेफरेंस देनी है तो आप यहाँ पर एक लिखेंगे, आईएनए को आपको दूसरी देनी है तो दो, नहीं तो आप यहाँ पर अगर आपको तीसरी देनी है वो लिख सकते हैं। आईएफए को आपको यहाँ पर दूसरी देनी है तो आप दो लिख देंगे। ota को आपको यहाँ पर फोर्थ देनी है तो फोर्थ, अगर नहीं देनी तो जीरो। अगर आपको किसी एक कोई प्रेफरेंस देनी है तो आप बाकी में जीरो जीरो लिख देंगे। और ये जो प्रेफरेंसेस है वो आप आपकी एज के अकॉर्डिंग और क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग दे पाएंगे। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पर सभी को प्रेफरेंस दे सकते हैं। अगर हाँ सभी जो अप्लाई करने की प्रेफरेंसेस है इन वाली जो आप डिपार्टमेंट अप्लाई कर रहे हैं तो फिर आप सभी को भी दे सकते हैं। आप एक बार देख लीजिए कि कौन से पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन मांगी है, उसी के अकॉर्डिंग फिर आप यहाँ पर ये प्रेफरेंसेस दीजिएगा, नहीं तो वो आपके सामने बार बार एरर आता रहेगा। उसके बाद आएगा कि क्या आपके पास एनसीसी प्रमाण पत्र या फिर सीनियर डिवीजन सेना नौसेना वायुसेना अकादमी है या मिलने की संभावना है। अगर हाँ तो यस, यस नहीं बल्कि बताना होगा कि कौन से डिपार्टमेंट में या फिर कह लीजिए कि फोर्स में मिलने की संभावना है। नहीं है, नहीं मिलेगा तो नन कर दीजिए। क्या आप सैन्य बल में कार्यरत है? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। क्या आप सैनिक स्कूल से संबंध रखते हैं? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो कीजिए और कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दीजिए। अब गाइज आपके सामने यहाँ पर आपकी जानकारी का प्रीव्यू आएगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरी जो एज लिमिट है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पर ota पर जो प्रेफरेंस है वो देने के लिए एलिजिबल रहा हूँ। तो यहाँ पर मैंने ota को प्रेफरेंस दी है, बाकी पर मैं प्रेफरेंस देने के लिए एज के अकॉर्डिंग एलिजिबल नहीं हूँ। तो ota के अगर आप के लिए अगर आप स्पेसिफिकली फॉर्म भर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए मेनली है। तो अभी यहाँ पर आप ये जो कैप्चा कोड है वो डालेंगे और I agree के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देंगे। ओके करने के बाद में अगर आप इस फॉर्म को जनरल ओ बी सी से भर रहे हैं तो आपके सामने पेमेंट का पेज आएगा। जब आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर देंगे तो उसी के बाद आप यहाँ से इस वाले इंटरफेस पर आएंगे। अगर आप general S C S T है या फिर ऑल कैटेगरी फीमेल है तो आपके लिए कोई फीस नहीं है। आप डायरेक्टली यहाँ पर आइए और इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर प्रिंट कर लीजिए। उसके बाद आप photo upload and signature image इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। और ये अपलोड करने से पहले जान ले कि आपको इस तरह का फोटो अपलोड करना है जिस पर फोटो के नीचे नेम और फिर जो आपका नाम है वो लिखिए, फोटोग्राफ डेट या फिर डी ओ पी लिखने के बाद जिस डेट में आपने फोटो को लिया है वो लिख दीजिए। पिक्सल और आपके फोटो का डायमेंशन क्या रहना चाहिए वो भी आप देख सकते हैं। मैं आपको फिर से बता दूं कि मैं जल्द ही आज की डेट में ही इसके लिए एक वीडियो अलग से बनाऊंगा जहां पर फोटो कैसे बनाना है, कैसे नाम लिखना है, उसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। तो उसका वेट कर लीजिएगा, जल्दबाजी मत कीजिएगा। अब आपको यहाँ पर आपका फोटो अपलोड करना है दिए गए इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग। तो जहां पर भी आपकी फोटो फाइल है वो सिलेक्ट करनी है, ओपन करना है। फिर जहां पर आपकी सिग्नेचर की फाइल है वो फाइल आपको सेलेक्ट कर लेनी है और यहाँ से ओपन करना है और अपलोड इमेज के ऊपर क्लिक करना है। तो इस तरह से आपका फोटो आ जाएगा। इसके बाद गाइज आप यहाँ पर कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कीजिए। अब आपको यहाँ पर centre selection and agreeing to declaration इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एग्जाम सेंटर अपना सेलेक्ट कर लेना है। फिर आप डिक्लेरेशन देखेंगे और यहाँ पर टिक कर देंगे। अब आपका जो फॉर्म है वो सबमिट हो चुका है। आप लेटेस्ट नोटिफिकेशन पर आइए, एप्लीकेशन स्टेटस के ऊपर क्लिक करके अभी जो आपने अप्लाई किया है यहाँ पर सी डी एस टू आप देख लीजिए, ये आज की डेट है। आप क्लिक करके ऊपर क्लिक करके आपके फॉर्म का प्रिंट ले सकते हैं। प्रिंटर नहीं है तो पी डी एफ के रूप में सेव भी कर सकते हैं। एंड इस तरह से गाइज आप लोग U P S C C D S two online form दो हज़ार चौबीस को भरेंगे। सो thanks for watching. जय हिंद।